तो आज हम आपको बताएंगे क्या हुआ इस मंडे नाइट रॉ में। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहले स्टार्टिंग में एंट्रेंस होता है जय ऊसो का। जय ऊसो रिंग के अंदर आते ही मंडे नाइट रॉ की शुरुआत करते हैं और वो यीट कहकर इस मंडे नाइट रॉ को शुरू करते हैं। और दोस्तों जिमी ऊसो को अपने बड़े भाई को चैलेंज करते हैं और वो कहते हैं कि उसने चैलेंज को एक्सेप्ट किया या नहीं, मेरे मेरे फेस टू फेस आकर कहे। उसी पल जिमी ऊसो आते हैं और जिमी ऊसो जय ऊसो के फेस टू फेस आ जाते हैं और जिमी ऊसो कहते हैं कि उनकी वजह से जय ऊसो यहाँ तक पहुँच पाया और उसे कामयाबी मिली। इसी बात पर जय ऊसो उन पर हमला कर देते हैं, लेकिन जिमी ऊसो एक अचानक से किक मार देता है सोलो सिकोआ के डिस्ट्रैक्शन के बाद और जय ऊसो की पिटाई करते हैं सोलो सिकोआ और जिमी ऊसो। लेकिन दोस्तों अचानक अमेरिकन नाइटमेयर कोडी रोड्स वहां पर आते हैं और यहां पर ख़तरनाक तरीके से कोडी कटर मारते हैं सोलो सिकोआ पर और जिमी ऊसो को रिंग के बाहर ढकेलते हैं। तो दोस्तों यही था मंडे नाइट रॉ का स्टार्टिंग का अपीयरेंस। सोलो सिकोआ ब्लड लाइन को धो डाला कोडी रोड्स ने। अब दोस्तों अब बात करते हैं tag team match Tommaso Ciampa and Johnny Gargano versus the new team. मुझे इस टीम का नाम तो नहीं पता दोस्तों, लेकिन ये टीम बहुत ही ख़तरनाक तरीके से टक्कर देती है जॉनी गार्गेनो और तमासो सियाम्पा को। और दोस्तों ये एक टैग टीम मैच होता है और इसका विनर क्वालिफाई करेगा रसलमेनिया के एक टैग टीम लैडर मैच के लिए। दोस्तों ये टीम बहुत ही ख़तरनाक टक्कर देती है, एक साइड सुप्लेक्स लगाती है, कट एंगल का मूव लगाती है। यहाँ पर बहुत ही ख़तरनाक मूव्स थे दोस्तों, यहाँ पर कट एंगल लग रहे थे दोनों टीम के मेंबर्स के अंदर। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जॉनी गैर्गेनो और तमासो सियाम्पा ने अपना जलवा दिखाया और इस मैच को अपने नाम करते हुए दिखाई दिए दोस्तों। लेकिन ये टीम बहुत ही ख़तरनाक थी, ख़तरनाक तरीके से शूटिंग स्टार लगा, लेकिन जॉनी गार्गेनो के किक के बाद तमासो सियाम्पा जीत की तरफ बढ़ चुके थे और इस मैच को जीत लिया। तो दोस्तों तमासो सियाम्पा और जॉनी गार्गेनो ने क्वालिफाई कर लिया है money in the bank ladder match के लिए। दोस्तों अब इस कोडी रोड्स का अपीयरेंस होता है मंडे नाइट रॉ में और कोडी रोड्स कहते हैं कि रॉक को वो कहीं भी किसी भी प्लेस पर हरा दे सकते हैं ईजिली वन ऑन वन। और दोस्तों और वो कहते हैं कि आने वाले स्मैकडाउन में वो आएंगे रॉक और रोमन रेंस को फेस करने के लिए। उसी पल पॉल हेमन वहाँ पर मौजूद होते हैं और वो कहते हैं कि इस बार मैं कोशिश करूँगा रॉक और रोमन रेंस को एक साथ स्मैकडाउन में लेके आकर तुम्हें पीटने की कोशिश करूँगा। इसी बात पर कोडी रोड्स पॉल हेमन का हाथ मिलाते हैं और इस बात को उन्हें कंग्रेचुलेट करते हैं कि वो दो सुपरस्टारों को पेलने वाले हैं आने वाले स्मैकडाउन में। अब दोस्तों अब बात करते हैं एक टैग एक one on one match Dominik Mysterio versus Ricochet की वजह से। दोस्तों इस मैच को डोमिनिक मिस्टीरियो ने एक्सेप्ट किया मामी की वजह से। मामी ने डोमिनिक मिस्टीरियो को कहा कि वो वन ऑन वन रिकोशेट से लड़े। दोस्तों रिकोशेट कड़ी टक्कर देता है डोमिनिक मिस्टीरियो को, लेकिन दोस्तों एक डिस्ट्रैक्शन की वजह से डोमिनिक मिस्टीरियो जब सिक्स वन नाइन लगाता है रिकोशट पर। तो दोस्तों ऑडियंस बहुत ही ज़्यादा बू करती है क्योंकि दोस्तों सबसे ख़तरनाक हील था दोस्तों डोमिनिक मिस्टीरियो, उसकी जीत पर ऑडियंस बू करती है। लेकिन इसी पल रिकोशेट उन्हें रोल अप करके उनका पर फिनिशर मारकर इस मैच को जीत जाते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जेडी मैकडोना आकर डोमिनिक मिस्टीरियो की मदद करने की कोशिश करते हैं, लेकिन रिकोशेट दोनों को पेल कर वहाँ से चले जाते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं एक टैग टीम मैच। ये भी एक टैग टीम क्वालिफाइंग मैच था दोस्तों। यहाँ पर इंडिया के सुपरस्टार, इंडिया की जान वीर महान और सांगा मौजूद होते हैं और वो मिस और आर-ट्रुथ से लड़ते हैं और अपना जलवा दिखाते हैं, अपनी ताकत का प्रयोग करते हुए दिखाई देते हैं सांगा और वीर महान और कड़ी टक्कर देते हैं दोस्तों। लेकिन दोस्तों वीर मिज और आर-ट्रुथ इस पल के न्यू सुपरस्टार है, तो इसी वजह से दोस्तों आर-ट्रुथ ने ए ए फाइन नफल शफल लगाया दोस्तों वीर महान पर। और दोस्तों यहाँ पर स्कल क्रशिंग फिनाली और आर-ट्रुथ का फिनिशर लगा देते हैं दोस्तों वीर महान पर। लेकिन दोस्तों इन दी एंड दोस्तों एक डिस्ट्रैक्शन की वजह से आर-ट्रुथ और द मिज इस मैच को जीत जाते हैं और वो क्वालिफाई करते हैं दोस्तों रसलमेनिया लैडर मैच के लिए। दोस्तों अब चलते हैं सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस और ड्रू मैकेंटायर का promo on Monday Night Raw. दोस्तों ड्रू मैकेंटायर कहते हैं कि वो आने वाले रसलमेनिया में सेथ रॉलिंस को इजीली हरा देंगे और उनका वो अगला टास्क है बिकम इमॉर्टल और चैंपियनशिप ले लेंगे। लेकिन सेथ रॉलिंस कहते हैं कि वो लिस्ट में सबसे डाउन है ड्रू मैकेंटायर और वो कोशिश करेंगे कि ड्रू मैकेंटायर को नाकामयाब करे इस रसलमेनिया में। तो दोस्तों इसी पल ये मंडे नाइट रॉ ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों आपको ये अपडेट कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आपके हिसाब से क्या कोडी रोड्स को स्मैकडाउन में आना चाहिए या नहीं, आप अपनी राय ये भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, see you later from Predators Wrestling.